आज रात बारह बजकर पांच मिनट पर बुध देव मिथुन राशि को छोड़कर कर्क राशि में करने जा रहे हैं प्रवेश और बुध देव के इस राशि परिवर्तन से पाँच राशि वाले जातकों को बहुत बड़े लाभ देखने को मिलेंगे। बुध देव का यह संचरण कर्क राशि में 25 जुलाई 2023 तक रहने वाला है। समय अवधि बहुत कम है, किंतु यहाँ एक बात मैं आपको अवश्य कहना चाहूँगा, ये बुध का छोटा सा समय हल्के में नहीं लिया जा सकता, क्योंकि यही वो ग्रह हैं जो बहुत कम ड्यूरेशन के अंदर आपको बहुत बड़े लाभ देते हैं, यदि आपकी कुंडली में एक अच्छे भाव में बने हुए हैं। आइए जानते हैं कौन सी है वह पाँच भाग्यशाली राशियाँ जिन्हें आज रात बारह बजकर पांच मिनट से मिलने जा रहा है बुध देव का परिपूर्णता से आशीर्वाद। तो मित्रों, वह प्रथम राशि रहेगी बुध देव की स्वयं की ही राशि मिथुन राशि। जी हाँ, यदि आप मिथुन राशि के एक जातक हैं तो आपके लग्नेश होते हैं बुध महाराज और जा रहे हैं धन भाव में। आपके कर्म के स्वामी, लग्न के स्वामी जब धन भाव की स्थिति को प्राप्त करते हैं, धन से संबंधित बेहद सुंदर लाभ आपके लिए निकाल कर देते हुए पाए जाएँगे। कुटुंब परिवार में यश, मान और प्रतिष्ठा आपको प्रदान करने जा रहे हैं। बुध देव क्या है तो ये वाणी के कारक ग्रह हैं और कहां जा रहे हैं तो वाणी भाव में। पिछले समय में जितने भी बिगड़े से बिगड़े कार्य थे, आप अपनी वाणी की दक्षता के दम पर अपने लिए पूर्ण रूप से चीजों को बैलेंस करते हुए पाए जाएँगे। यहां से सप्तम दृष्टि दे रहे हैं अष्टम भाव पर, मानसिक तनाव को समाप्त करेंगे। टेंशन चल रही है, डिप्रेशन चल रहा है, कार्यों में रुकावटों की स्थितियाँ बन रही है, इन्हें समाप्त करेंगे और आपके व्यक्तित्व की स्थितियों को नकारात्मक दृष्टिकोण से निकालकर सकारात्मक दृष्टिकोण की तरफ प्रवेश करवाने की पूर्ण बाध्यता लेने जा रहे हैं बुध महाराज। दूसरी राशि जिस राशि के लिए बेहद सुंदर लाभ निकाल कर देने जा रहे हैं बुध देव, वह राशि भी बुध महाराज की स्वयं की ही राशि होगी, अर्थात कन्या राशि। जी हाँ, यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो आपके भी लग्न के स्वामी होते हैं, कर्म भाव के स्वामी होते हैं बुध महाराज, और कहाँ जा रहे हैं तो आपकी डिजायर्स पूर्ण करने। और ये वही ग्रह है जिसके पास छोटा समय होता है किंतु बहुत मोटा देने की दक्षता रखता है। आपके मनोरथों को पूर्ण करेंगे। अर्निंग में वृद्धि की स्थिति या एक से अधिक आय की स्थितियों को आपके जीवन में प्रवेश करवाएँगे। बड़े भाई बहनों का सहयोग आपको प्राप्त हो, छोटी मोटी बीमारियाँ हैं उन्हें समाप्त करेंगे। किसी भी प्रकार का आकस्मिक लाभ, मैं ये नहीं कहूंगा जुआ, सट्टा, लॉटरी, शेयर मार्केट, किसी भी प्रकार का आकस्मिक लाभ आपके लिए बुध महाराज इस छोटी सी ड्यूरेशन के अंदर देते हुए पाए जाएँगे। कर्म क्षेत्र में अचानक वृद्धि का योग बनना, अपनी बुद्धिमत्ता और चातुर्यमता के दम पर आप बड़े से बड़े लक्ष्य को हासिल कर ले, इस प्रकार का आशीर्वाद बुद्ध महाराज की कृपा से आपको मिलने जा रहा है।
अगली राशि जिस राशि के लिए कर्म क्षेत्र में बेहद श्रेष्ठ लाभ देंगे बुध देव, वह राशि होगी मित्रों तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों के भाग्य स्थान के स्वामी होते हैं और कर्म भाव में जा रहे हैं। आप जो कर्म कर रहे हैं, चाहे जॉब कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं, उसमें भाग्य आपका परिपूर्णता से साथ दे और ये आपकी कुंडली के द्वादशेश भी होते हैं। बाहर विदेश से संबंधित एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य करना, किसी भी प्रकार की ऐसी गतिविधि जो बाहर से कनेक्टिविटी रखती है, उसमें भी आपको बेहद श्रेष्ठ लाभ देंगे। कर्म क्षेत्र में भाग्य का साथ मिलते हुए निश्चित रूप से मिलेगी आपको सफलता। जनता में यशमान प्रतिष्ठा का योग बनाकर देंगे। माता के स्वास्थ्य को पुष्ट करना, माता से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू बन रहे हैं, वो समाप्त करेंगे। आपकी पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई गतिविधि रुकावट स्वरूप में बनी हुई है, उसे समाप्त कर देंगे। और साथ ही भौतिक सुखों से संबंधित कोई भी प्लानिंग आप कर रहे हैं, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, भूमि, जमीन, कुछ भी खरीदने की, इन सब में एक श्रेष्ठ सफलता की ये छोटी सी ड्यूरेशन आपके भौतिक सुखों में करेगी वृद्धि। अगली राशि जिस राशि के लिए बेहद सुंदर गतिविधि का लाभ बना रहे हैं बुध महाराज, वह राशि होगी मित्रों मकर राशि। जी हाँ, मकर राशि वाले जातकों के लिए भी भाग्य स्थान के स्वामी होते हैं। पिछले समय में आपके षष्ठम भाव में चल रहे थे, इसे अच्छा नहीं माना जाता, किंतु अब आप देखेंगे कि ये भाग्येश होकर आपके सप्तम भाव में आ रहे हैं। दैनिक रोजगार में अचानक से वृद्धि करते हैं। दाम्पत्य जीवन में जो मधुर संबंधों में खटास चल रही थी उसे समाप्त कर देंगे। भाग्य का परिपूर्णता से साथ दिलाते हुए आपके व्यक्तित्व की स्थिति को इतना ज्ञानवान और सूझवान बना देते हैं कि आप अपनी ही कर्म दक्षता, अपने डिसीजन मेकिंग पावर के दक्षता के दम पर स्वयं तो आगे बढ़ेंगे ही, स्वयं के परिवार को लेकर भी आगे बढ़ने की दक्षता का ज्ञान आपके अंदर बुद्धि का स्वरूप में बहुत मधुर संबंधों की अवस्था को क्रिएट करता हुआ पाया जाएगा। तो बुध महाराज की ये राशि परिवर्तन मकर राशि वाले जातकों के लिए भी बेहद खास बनी हुई है। साथ ही आप देखेंगे कि जॉब में कोई प्रमोशन की स्थिति का योग अटका हुआ है, जॉब में स्ट्रेस बना हुआ है, वो भी रिमूव होगा। स्वास्थ्य दृष्टिकोण संबंधित स्थितियों में कोई परेशानी देखने को मिल रही थी, फिजूल के खर्चे देखने को मिल रहे थे, वो भी होने जा रहे हैं समाप्त। और अंतिम राशि जिस राशि के लिए बेहद सुंदर लाभ देंगे देवगुरु बृहस्पति के लग्न के अनुसार, वह राशि होगी मित्रों मीन राशि। मीन राशि वाले जातकों के लिए बेहद सुंदर गतिविधि का योग बना रहे हैं बुध महाराज। क्यों? क्योंकि दो केंद्र के स्वामी होकर त्रिकोण में जा रहे हैं। इसे अपने आप में बेहद सुंदर योग माना जाता है।
आकस्मिक लाभ की गतिविधियाँ बनाकर देना, विद्यार्थियों के लिए विद्या क्षेत्र में श्रेष्ठ सफलता का योग बनाकर देना और इसी के साथ में बुद्धिमत्ता, चातुर्यमता के दम पर आप अपने मनोरथों को पूर्ण कर लें, इस प्रकार की अवस्था का लाभ निकाल कर देंगे। साथ ही आप देखेंगे दाम्पत्य जीवन में बहुत अच्छे संबंध बनकर आएँगे, जनता में आपको यशमान प्रतिष्ठा दिलाएँगे, भौतिक सुखों में वृद्धि करेंगे। एक राशि बच रही है उसे भी पूर्ण कर लेते हैं, उसके आधार पर वह राशि वृष राशि होगी, जहाँ शुद्धिकरण में तो नहीं, मेहनत तो आपसे बहुत अधिक करवाने वाले हैं बुद्ध महाराज, किंतु मेहनत के रिजल्ट भी निकाल कर देंगे। मेहनत की दक्षता के दम पर आप धन को भी अर्जित करेंगे, मेहनत की दक्षता के दम पर आप आकस्मिक लाभ को भी प्राप्त करेंगे। जी हाँ, यदि आप वृष राशि के जातक हैं तो यहाँ बुद्ध महाराज मेहनत के पश्चात आपको फल निकाल कर देते हुए अवश्य पाएँगे। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि मेहनत के बाद तो रिजल्ट आते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता। 90% लोग मेहनत परिपूर्णता से कर रहे हैं, किंतु रिजल्ट की स्थितियाँ कहीं ना कहीं उनकी एक्सपेक्टेशन जितना वो डिजर्व करते हैं उन स्थितियों के आधार पर नहीं निकल पाती। किंतु यहाँ आप देखेंगे आप सौ रुपए की मेहनत कर रहे हैं, सौ रुपए का लक्ष्य आपके सामने लाकर खड़ा करेंगे बुद्धदेव। ये स्थिति आप अनुभूति अवश्य कीजिएगा। तो मित्रों, ये हैं वो भाग्यशाली राशियाँ जिन राशि वाले जातकों के लिए बुद्ध महाराज आज रात बारह बजकर पांच मिनट से 25 जुलाई 2023 तक की अवस्था में देने जा रहे हैं अपना आशीर्वाद। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।